सबी इलेक्ट्रोनिक प्रिंट मेडिया के सभी साथी पार्टी के प्रदेश देख सादर ने जग्दावाबू जी मनोज हाजी आलोक मैता जी कारी शोहिव साहब जी आप सब लोगों को विशे पता चला हुए प्रिशी बिल को लेकर के उसके विरोध में हम लोगों ने 25 सप्टेबर को सड़कों पर प्रदेशन किया था मैंने खुद भी ट्रैक्टर चलाने का काम किया था और ये विशे सब बिहार के सामने हैं बलकि कि उन्हें देश के सामने आया फिलहाल के दिनों में जब से ये मौझुदा सरकार इंडिये सरकार मोदी जी की सरकार चल रही है तब से आप लगतार देखेंगे जितने भी एर इंडिया हो रेलवे हो आपके भारत पेट्रोलियम हो सारी चीजों को जो है BSNL हो LIC हो सबका जो है निजिगरन किया जा रहा है प्राइवेट हातों में बेचा जा रहा है हम बिहार के किसानों और किसान संगठनों से हम अपील करना चाहते हैं चाहे वर्तमान का सवाल हो या आने वाली पीडियों की बात हो या भविश की बात हो हम सब लोगों से अपील करेंगे कि इस काले कानून के खिलाफ आप सब लोग सड़कों पर आएं और इस आंदोनन को आप मजबूत करें आप चाहे देखेंगे चाहे हर्याना हो पंजाब हो सारे किसान जो है चाहे वेस्टन यूपी के हो देश भर में किसानों में बड़ी नाराज़गी है मौजुदा सरकार सा और ये वही सरकार है जो 2022 तक वादा किया है कि किसानों का आए जो है दुगुदा किया जाए अब ये किसी के समझ के पड़े है कि जो MSP है नियुन्तम समर्थन जो आपका मूल ले देखेंगे उसको ही समाप्त कर देके बाद किसानों का आए दुगुदा कैसे होगा और हमने कई बिंदू बार बिल के कमीयों को हम लोगोंने उजागर किया था हैलाइट किया था आप ही लोगों के सामने कि एक सेक्टर जो अगरिकेलचर का जो क्रिशी का जो बचा हुआ है उसको भी प्राइवेट हाटों में सौपा जागा है इसमें आप देखिएगा यह सिर्फ प्राइवेट हातों में सरकार के रिए इसलिए दिया जा रहा है कि डारेक्ट खरीद फरोग कुछी से करेंगे कंपणियों से प्राइवेट कंपणियों से यह किसानों के लिए बहतरी के लिए है यह सरकार का ऐसा कहना है हम सब लोगों ने पिछने सारे कानूनों को देखा चाहे लोगों बंदी हो जीस्टी हो है सारे फैसलों को हम लोगों ने देखा यह सरकार हमेशा आके कहती है कि इनके फाइदे के लिए है लकिन फाइदा जब चार साल बाद पांप साल बाद पूछा दारा है, तो कहने की स्थिति में नहीं है सरकार, जवाब नहीं देना चाहती है, मुद्दे से भढ़काना चाहती है, और इस साफ उसी तरीके कानून है, कि आपको पूरी तरीके से ठगा जा रहा है, ये किसान विरोधी बिल है, जहां सबसे बड़ा जो किसानों का जो डिमांड अगर आप देखेंगे, तो मस्प को लेकर करें, इस ही मूल जो है फसल का, वो किसानों को मिलना चाहती है, बड़ी संख्या में किसानों का हम लोगों ने सुना है, कि आथ में हक्तिया कर रहे हैं, कर्ज नहीं चुका पा रहे हैं, ऐसे इस्तिती में ऐसा कानून लाना, क्योंकि देश का खिसान मौजूदा सरकार के आने के बाद बेहत कमजूर हो चुका है, और हमारा देश जो है पूरी तरीके से अगरिकल्चर में, सेक्टर पर डिपंडेंट हैं, लगबग सक्तर से असी फीसदी देश का हिस्सा या बिहार का हिस्सा, प्रिशी पर निर्भर करता है, जो अन दाता है, जो हमको आपको सभी लोगों का पेट पालने का काम करते हैं, जो दिन राट महनत करते हैं, उनके लिए ऐसा कानून बनाना, जो है हम समझते हैं, यह देश के खिलाफ हैं, हमारे किसानों के खिलाफ हैं, और हमने 25 सप्टमबर को हम लोगों ने, सरको पढ़ा करके प्रटेशन किया, अभी आप सब लोग देखते होंगे, कि किसान जो हैं, सरकार से बाची चल रही हैं, कानून बनाने से पहले, एक बार प्रामर्श करने ना चाहिए, सरकार ने नहीं की, सबसे बड़ी भूर, अब एक दिखावटी, एक स्क्रिप्ट प्ले किया जा रहा है, कि सरकार जो है, किसानों के हित्म हैं, जब सरकार कह दिया है, कि MSP जो है, नियुक्तब समर्तन मूल, दिया जाएगा, तो लिखित तोर पे, हमारे किसान भाईयों को क्यों ने दिया जा रहा है, लिखित पे क्यों ने दिया जा रहा है, कल भी हम लोगों ने देखा कि, बाचीत का दौख चला, लेकिन किसानों ने ना तो पानी वहां का पिया, ना तो खाना खाये, और इस तरएक, सरकार ने वयभहार किया, जब आप, पीस पुली आप को यह आंदोलन कर रहे हैं, तो क्या क्या जो है, लाठी से लेकर के, आसू गैस से लेकर के, पाने के बहुचारों से लेकर के, आस आंदोलन को कमजौत, रोकने की पूरी साजिश चलिए यह अपने ही लोग है किसाथ जो सब्खा पेट पालने का काम करते हैं उनके साथ ऐसा वेवहार किया जा रहे है हम लोग सब लोग जानते हैं कि बिहार में जहां APMC का सवाल है जो मंडियों की सवाल है वो 2006 में ही जो है अभी आप देखिएगा विहार के किसान जो है पलाइन करने पर मजबूर है अपने किसानी छोड़ दिया हो मजदूर बन चुके है मजदूरों की ऐसे सिती है कि बाहर पलाइन करना पड़ रहा है उनको भी बड़ी संख्यान है इसमें सुप्रीम कोट का हाई कोट का सब लोगों का फटकार आया फिर भी ये सरकार जो है रोजगार नहीं देख पाई अब जब मंडी जब खतम हुआ तो इससे किसान हमारे कमजोर चलते रहे जो मूल ने जो सही मिलना था वो नहीं मिल पाई अभी विहार में दो चीजों का ही MSP है दो फस्लों अभी धान की बात चल दी है हम लोगों ने विधान सबाव में में इस बात को उठाया पुरे विपास के लोगों ने गुल्बंध हो करके अब धान की कीमत क्या है मिनिमम जो है MSP का अगर बात किया जा तो सारे 1800 रुपह कहीं भी बिहार में धान की खरीद नहीं हो रही है मानने मुक्वंत्री जी साफ तोर पे जूट बोलने का काम कर रहे है गुम्राब करने का काम कर रहे ये क्रिशी रोड माप बना रहे है लेकिन उनको तो ये भी आखरा देना चाहिए बिहार के लोगों को कि आखिर कितने मूल पर कौन-कौन सी फसले जो है किसान जो है खरीद रहे आखिर मुक्य मंत्री इसका आखरा क्यों जे दे किस बात कर ड़ दे और खुल खर के सीना चोड़ा करके मन्य मुक्य मंत्री जी जो है इस बिल का हाउस में समर्थन किया और वहाँ वही ले रहे हैं किस बात की पता नहीं हम तो उस समय भी देश की जनता को आगा किया था कि देखो ये पहला राज है जहां बिहार में नितीश कुमार जी ने एपी एमसी जो है खतम किया मंडी की विवस्था खतम की माल लीजिए प्राइवेट कंपनी अगर खरीदती है डारेक्ट किसानों से तो किसानों को कहां जाना होगा उनका फाइदा कैसे होगा और नेगोशियेशन में अगर बात अगर खसेगी तो कितने लेवल पर उनको जाना हो और अपने देश में ऐसा तो है लेकि प्रश्ट चार्ट जो है मुक्त देश हो गया वकील भी रखना पड़ेगा कोट भी जाना पड़ेगा अधिकारी के पास भी चक्कर काटने पड़ेंगे कमपनी वालों को तो कुछ नहीं करना पड़े तो इस सहाब से तो किसानों के लिए तो कोई विवस्था ही नहीं की गई इस बिल में और आप तो देखेंगे एक बीजेबी की बड़ी सहयोगी सबसे लंबे दोर से जो सहयोगी दल रही आकाली धल उनके भी एक मंत्री जब केंदर में मंत्री थे अभी बिल आने से पहले ही स्तीफा हुआ अब तो पद्वा भूशन से लेकर के सारे अवार्ड जो है चाहे खिलारी हो चाहे कलकार हो या बड़े समाथ से भी हो सब लोग को रिश्कार जो है वापस कर रहे हैं फिर भी ये सरकार को समझ में नहीं आ रहा है देखिए डेमोक्राशी में खत्रा है और पहले ऐसी परंपरा हमेशा से रही है कि जब भी कोई बात आंदोलन हुआ है तो सरकार जो है बात करती रही है कॉमुनिकेशन रहता है अब तो मौझूदा सरकार से कोई कॉमुनिकेशन नहीं है और इतनी बड़ी समस्या देश के सामने आई है और प्रधान मंत्री जी गाइब है क्या प्रधान मंत्री जी को किसानों की बात मिल करके सुननी चाहिए थी कि ने सुनी चाहिए थी और हाला कि जब भी जन प्रतनिदियों का ये काम होता है कि जन प्रतनिदी चुनके आते लोगों के द्वारा चुनके आते तो वह फैसला जनता का होना चाहिए ना कि किसी एक इंडिविजुल का फैसला होना चाहिए करोना काल है प्लेन चल रहा है लेकिट ट्रेन नहीं चल रहा है क्या का रहा है कि रेन्वे को निजी कर रणकर दिया है बलकि स्कूप जादा ट्रेन में जादा है अगर क्लेन की मुकाबले बस की मुकाबले या कार की मुकाबले बात की जाये तो करोना के आग में सभी लोगों को जो है बड़बाद किया जा रहा है मौजुदा सरकार चाहे देश के नौजवान हों किसान हों मजदूर हों वेफसाई हों किसी की पूछ इस मौजुदा सरकार में नहीं हो रहे पूछ तो दूर की बात कम से कम उनका अधिकार दिलाने की जो बात होनी चाहें तो हम लोग लगतार इस चीज़ को लेकर के चिंतित है कि यह कोई मौजुदा स्थिति की बात ने जब किसान के पास जमीनी नहीं रह जाएगा तो किसान खढ़े नहीं है यह पीडियों की बात है जहां सप्तर से असी परसेंट देश हमारा डिपेंडेंट एंगरी कल्चर छेटर में हैं तो क्या ध्यावक स्थिति होगी हम लोगों को भविश्की भी चिंता करनी चाहिए इसलिए हम लोगों को लगा कि हम बिहार के किसानों और बिहार के संगठनों से आपके माध्यम से अपील करें कि सब लोग एक जुट होकर के सड़कों पढ़ाएं और इस अंदोलन को जो है मजबूत करें और हम लोगों का दाइद्व जादा बनता है सब लोग हमारे पार्टी के लोग लगतार हम लोग इस चीजों को देख रहे हैं और हम लोगों ने विमर्श भी किया है सभी निताओं के साथ कल हम लोगों ने भरने का प्रदश्चन करने का फैसला किया है और जगे और समय जो है आपको कुछ देर में आप लोगों को बता दिया जाएगा पटना में कर दस भजेशे धरना आज की जंकता दल गांधी मैदान में गांधी जी की मुश्टी की पाश क्योंकि ये गांधी के बिशारों पर सबसे बड़ा हमला है और जिने सबसे बड़ा आधार भारत का मांधे थे गांधी को किसान को उस पर ये हमला है इसलिए प्रतिकात्मा हम सबों की कोई शुरुवाद जैस्वे जी का नत्त्त में कलधरना के मादम से गांधी मैदान के गांधी जी की मुश्टी के पाश से शुग होती है गांधी जी का जिक्रचला आप लोक सब्लोक जानते हैं गांधी जी को महात्मा चंपारण की धर्दी ने बनाए नील की खेती जो अंग्रेजों का द्वारा जो कराया जाता था अज तक्रीबन तक्रीबन वह इस्थिति है कि आपको मजदू भी बना करके छोड़ा जाएगा आपको काम करना है लेकिन उनको सम्मान और अधिकार जो बनता है वो ने दिया जाए यह एक बड़ा विशे हम लोगों के सामने है और हमको लगता है कि सरकार जब कहती है तो लिखने में लिख के देने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अब सरकार ऐसी हो रही है बिहार की सरकार मुक्रमंत्री जी को देती है और इस सदन में आप सब लोगों ने रिकॉर्डिंग देखा होगा कमिटी बनाने की बात की गे थी करोना को लेकर के सदन को ही जब जूट गुम्रह कर दिया जाता है जहां बाते में सुनी जाती है केवल मीडिया में बैठ करके हवा बनाया जाता है यह हो रहा है वो हो रहा है तो लोग विश्वास कैसे करें लगतार हम लोगों का गलाप खट गया चीक-चीक करके कोई सवाल का जवाब ही नहीं मिलता अगला सपर में मिलेगा जवाब होगा तब तो मिलेगा तो ऐसे सरकार जो जूटी सरकार हो सदन को ही गुमरा किया जाता है मनद पहली बार एक पड़ंपरा चल परी है एंडिय सरकार में जूट बोलो मजबूती से बोलो सांदार बोलो और बार बार बोलो जमीनी स्थित्ती क्या है हकीकत क्या है जो अधिकारी दिया उसको पड़कर के बोल दिया गया मास्क मत लगाओ ये मत लगाओ वो मत लगाओ फिर बोलता है हमने तो बोलाएंगे जो दिया उपड़ लिया वही काम हो रहे है आप किसके लिए आप देश की जनता के लिए हैं बिहार की जनता के लिए हैं जब बिहार की जनता परिशान है तो आप उस पर लाठी चार्ज करवाते हैं किसानों पर नौजवानों पर तो इन सारी चीजों को देखते हुए हम लोगों को लगा कि आप लोगों को भुला कर कि इसका जिक्र हम सब लोगों को करना चाहिए